हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपने अगर रिसेंटली क्वालिफाई करा है सीए या फिर किसी भी आप एक अगर आपने कुछ टाइम के लिए काम कर लिया है तो आपको जॉब में जाना चाहिए या प्रैक्टिस, मतलब किस तरीके से अगर आप जॉब में ऑलरेडी हैं तो जॉब में रहना चाहिए या फिर प्रैक्टिस में आना चाहिए। कुछ पैरामीटर्स के बेसिस पे आज हम डिसाइड करेंगे, क्योंकि देखो यार मेरा भी एक्सपीरियंस रह चुका है, मैं पहले जॉब में था, देन उसके बाद स्विच करा मैंने प्रैक्टिस के अंदर। तो होपफुली आपको कुछ पैरामीटर्स के ऊपर एक थोड़ा सा आइडिया लग पाएगा कि अगर आप सोच रहे हैं जॉब प्रैक्टिस में आने का तो आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार सबसे पहला जो मेन जो पैरामीटर है वो है पैसा, इनकम, ठीक है, बहुत ज्यादा जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। तो अगर मैं देखो यार इनकम की अगर मैं बात करूं तो देखो यार जॉब में क्या होता है, जॉब में जैसे ही आप ज्वाइन करते हैं वैसे ही आपके पास पैसा आना स्टार्ट हो जाता है। किसी भी आप फर्म में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, ऐसा नहीं करते वो लोग कि आपको बाद में पैसे दे रहे हैं, कुछ ऐसा कुछ कर रहे हैं, मतलब छह महीने बाद पैसा दे रहे हैं, एक साल बाद पैसा दे रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं करते वो। क्या है, अगर आप इवन ट्रेनिंग भी कर रहे हो बिग फोर में तो ये होता है कि अगर आप ट्रेनिंग्स भी कर रहे हो तो उसका ही पैसा मिलता है, ठीक है, आपको सिखाने का ही पैसा मिलता है वहां पर। या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर ट्रेनिंग हो रही है वहां पर उसका भी पैसा मिलता है, क्योंकि आप उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो भी है उस सीख रहे हो। लेकिन अगर आप अपनी प्रैक्टिस के अंदर हो तो पैसा तभी मिलेगा जब आपके पास क्लाइंट होगा, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है इनिशियल कुछ फेजेस के अंदर कि आपके पास कुछ भी क्लाइंट नहीं हो और आपको अपनी जेब से भी लगाना पड़े। जैसे मैं आपको बताता हूँ मेरे केस में क्या हुआ था कि जब मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट करी थी तो उसके दो तीन महीने बाद ही, दो महीने बाद ही लॉकडाउन हो गया था, ठीक है, मार्च के अंदर, मार्च 2020 के अंदर। तो उस समय पे क्या हुआ था कि मेरे पास कोई ज़्यादा क्लाइंट तो थे नहीं, और इवन मेरा रेंट था, एक बंदा रखा हुआ था मैंने, तो उन सबको, मतलब बंदा जो रखा हुआ था ट्रेनी था बेसिकली, तो उन सबको कुछ एक अमाउंट देना पड़ता था, मतलब एक जो मेरा फिक्स अमाउंट जा रहा था मंथली बेसिस पर। अब दिक्कत ये थी कि मेरी अर्निंग नहीं थी उतनी, देखो ऑनेस्टली उस समय पे उतनी अर्निंग नहीं थी, स्टिल मुझे अपनी जेब से देना पड़ रहा था उस समय पर, ठीक है। जो भी मेरी सेविंग्स थी, इवन मेरी कुछ मतलब ऐसा हुआ था कि आखिर मतलब आखिरी समय तक आते आते मेरी सेविंग भी खत्म हो गई थी, ठीक है। तो मतलब मेरे को अपने फादर से हेल्प लेनी पड़ी थी कि इसके अंदर ये इस तरीके से हो गया है, ठीक है, क्योंकि मैंने जब क्योंकि जब मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट करी थी तो क्या हुआ था कि उस समय पर काफ़ी सारी जो चीज़ें थी ऑलरेडी मैं काफ़ी जगहों पे इन मतलब कुछ जगहों पे दे चुका था, इन्वेस्ट कर चुका था घर के अंदर या इन सब जगहों पर। तो मेरे पास उस समय पे इतना फंड नहीं था अवेलेबल, जब मैं इतनी सेविंग नहीं थी और सोचा भी नहीं था कि यार इस तरीके से हो जाएगा, तो इस तरीके से सिचुएशन हो गई थी। तो वो चीज़ आपको कंसिडर रखनी पड़ेगी, कंसिडर करनी पड़ेगी कि इस तरीके की सिचुएशन भी आ सकती है कि आपको अपनी जेब से पैसा लगाना पड़े प्रैक्टिस के अंदर, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने जॉब के अंदर बोला, जॉब के अंदर तो पहले दिन से ही आपके पास स्टार्टिंग से आपके पास पैसा आ जाता है, पैसा रहता है। तो उसके बाद लेकिन over the period of time आपके पास प्रैक्टिस के अंदर ऐसा होगा कि आपके पास देखो, लेकिन प्रैक्टिस में हर एक जो चीज़ है वो है लिबर्टी, मतलब आपके पास लिबर्टी तो रहती है, मतलब टाइम आपके पास काफ़ी रहता है, लेकिन वहाँ वहीं पर ही अगर मैं जॉब में बात करूँ तो वो टाइम की अवेलेबिलिटी नहीं रहती है।
तो बहुत सारी चीजें हैं, अभी उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे इनकम की अगर मैं बात करूँ तो जॉब के अंदर स्टार्टिंग फेज से पैसा आना स्टार्ट हो जाता है, over the period of time धीरे धीरे बढ़ता है वो, दस पंद्रह, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट। लेकिन प्रैक्टिस के अंदर ऐसा हो सकता है कि आप एक साल कुछ नहीं कमा रहे, लेकिन अगले साल आप वही एकदम से आपने दो सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट, पाँच सौ परसेंट का हाइक कर लिया, तो उसके अंदर कुछ भी अमाउंट पॉसिबल है प्रैक्टिस के अंदर। बट वहीं पे अगर मैं जॉब में बात करूँ तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं है। प्रोवाइडेड प्रैक्टिस के अंदर आपको कुछ टाइम रुकना पड़ेगा, कुछ टाइम ठहरना पड़ेगा, क्योंकि उस समय इनिशियल फेजेस के अंदर तो पैसा आता नहीं है। बट धीरे धीरे over the period of time आपके जैसे जैसे क्लाइंट बढ़ेंगे, जैसे जैसे आपकी कंपाउंडिंग पावर बढ़ेगी, क्योंकि क्लाइंट की कंपाउंडिंग जब जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे आपकी जो इनकम है वो बढ़ेगी over the period of time. Second number पे अगर मैं बात करूं Exposure, देखो यार अगर आप अभी रिसेंटली आपने क्वालिफाई करा है सीए, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप कुछ टाइम के लिए अभी आप जॉब में जाइए सबसे पहले इनिशियली, क्योंकि काफी सारी चीजें होती है जो हमें सीखने को मिलती है, भले मतलब काफी सारी चीजें इन रिलेशन टू दुनियादारी के बारे में, इन रिलेशन टू लोग को, लोगों का बिहेवियर कैसा है, मतलब बहुत सारी चीजें आपको सीखने को समझने को मिलती है सोसाइटी के बारे में। प्लस आपको जो Exposure होता है आपके जो काम वर्किंग का, आपको किस तरीके से लोगों से बात करनी, बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है आपको। तो मैं इनिशियली कुछ टाइम के लिए आपको ऑलवेज रिकमेंड करूंगा कि कुछ टाइम के लिए आप जॉब में जाइए, then उसके बाद अपनी प्रैक्टिस में आइए, ठीक है। क्योंकि आपको जो Exposure होता है इनिशियली वो जॉब के अंदर अच्छा मिलता है, क्योंकि प्रैक्टिस के अंदर हो सकता है वो आपको चीजें मतलब आप उस तरीके से नहीं कर पाओ वो चीजें। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप इनिशियल अगर आप सीए बने हैं तो कुछ टाइम के लिए जॉब में जाइए, उसके बाद धीरे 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 जब आपको लगे कि हाँ यार अब प्रैक्टिस में आने का टाइम हो गया या फिर आपके पास एक अच्छा Exposure आ गया है, then you can shift to practice. लेकिन इनिशियली कुछ भी हो आपको, देखो यार आर्टिकलशिप में ना, चलो ठीक है भले ही आपने काम सीख लिया, लेकिन उतनी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं होती है। अगर मैं बात करूँ एक सीए की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, जब मैं इवन, इवन जब मैं आप एक आर्टिकल को देखोगे, आप एक एसोसिएट को, अगर मैं बिग फोर की बात करूं, अगर आप एक एसोसिएट तो एक देखोगे, एक आर्टिकल को देखोगे तो आर्टिकल की ऐसा कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं होती। बट वहीं पे अगर मैं बात करूँ एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की, काफी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। तो वो चीज़ आपको देखनी, क्योंकि आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज आएंगी, समझ, सम, आप चीज़ें समझोगे, Exposure मिलेगा, तो वो जो Exposure है वो आपका प्रैक्टिस में कहीं ना कहीं काम आएगा। तो मैं आपको ऑलवेज रिकमेंड करूंगा कि कुछ टाइम के लिए आप जॉब करिए, then उसके बाद प्रैक्टिस में आइए। तो अगर मैं बात करूं उसके बाद अगर जॉब के अंदर, जॉब के अंदर क्या होगा, जैसे आप अगर पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में गए तो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का Exposure मिलेगा, लेकिन वहीं प्रैक्टिस के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज का Exposure मिलेगा। मतलब मैंने जब प्रैक्टिस, जब मैं, जब मैं बेसिकली ऑडिट डिपार्टमेंट में था, लेकिन जब मैं प्रैक्टिस के अंदर आया तो मैंने पता नहीं कितनी चीज़ों के अंदर काम करा है। मैं आपको गिनवाता हूँ, फूड लाइसेंस के अंदर मैंने काम करा, मैंने ट्रेडमार्क के अंदर काम करा, मैंने लेबर, लेबर की चीज़ें, E S I, P F, G S T, income tax, audits और डिफरेंट डिफरेंट ऑडिट्स, और पता नहीं यार और कितना काम करा होगा। मतलब जो चीज़ आ रही थी शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट, जो चीज़ें आती थी सारी, मतलब कंपनीज एक्ट कंप्लायंसेज, एमसीए के जो कंप्लायंसेज होते हैं उन सब में काम करा। तो यहाँ पर क्या होता है, जब आप अपनी प्रैक्टिस के अंदर होते हो तो डिफरेंट काइंड ऑफ चीज़ों का Exposure मिलता है आपको, ठीक है। लेकिन वहीं पर अगर आप जॉब के अंदर हो तो लिमिटेड Exposure है जितना आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई है, तो ये चीज़ भी आपका फर्क रहता है। तो दूसरा हमारा पॉइंट था Exposure के ऊपर, I hope आपको समझ में आया होगा।
तीसरे नंबर पे अगर मैं बात करूं तो टाइम। देखो यार इसके अंदर क्या होता है कि जॉब के अंदर ना आपकी फिक्स टाइमिंग है। अगर आपको पता है यार मेरे को आठ से आठ से छः काम करना है या दस से छः काम करना है, दस से दस काम करना है, दस से आठ काम करना है, जो भी आपकी टाइमिंग है तो वो आपको काम करना पड़ेगा। लेकिन प्रैक्टिस के अंदर या अपने खुद के काम के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता। मतलब आप चाहो तो आप इवनिंग में काम कर रहे हो, रात को काम कर रहे हो, सुबह मन नहीं कर रहा, कुछ भी आपको लगता है सुबह घूमने जाना है कहीं पे, कुछ मजे करने हैं लेकिन रात को काम करूंगा, तो वो भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि यहाँ पर क्या है, आपके ऊपर कोई बॉस नहीं है, आप खुद के अपने बॉस हो, तो आपके ऊपर प्रोवाइडेड आपकी जो डेडलाइन है वो किस तरीके की है, ठीक है, वो भी आपको देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर एज सच कोई वो नहीं रहता कि आपको फिक्स टाइमिंग किस समय पे काम करनी है, तो यहाँ पर टाइम आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। लेकिन जॉब के अंदर वहीं पर टाइम जो है वो आप अपने हिसाब से मैनेज नहीं कर सकते। जैसे कुछ चीज़ें होती हैं, आज मेरे को रियलाइज होता है कि जैसे जब मैं जॉब में था तो कुछ चीज़ें ऐसी थी जहाँ पर मैं मेरा होना ज़रूरी था लेकिन ड्यू टू जॉब मैं नहीं पहुँच पाया, ठीक है। तो बट अगर मैं अब देखूँ प्रैक्टिस के अंदर तो वो चीज़ नहीं होती है मेरे साथ। मतलब मैं कहीं पर भी जाना है मुझे, कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई भी इंपॉर्टेंट मतलब कोई भी कोई भी चीज़ है वो मैं वहाँ पे अटेंड कर सकता हूँ। लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करूँ जॉब के अंदर तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं थी। तो टाइम की यहाँ पर थोड़ी रिलैक्सेशन हो जाती है प्रैक्टिस के अंदर। वहीं पर अगर मैं बात करूँ अपना जॉब के अंदर तो वहाँ पे क्या होता है, फिक्स टाइमिंग रहती है, वहाँ पे आप थोड़ा सा बंद जाते हो। चौथे नंबर पे अगर मैं बात करूं तो आपके पास, जैसे मैंने बताया तीसरे नंबर पे हमारे पास टाइम बहुत ज़्यादा रहता है, तो टाइम की अवेलेबिलिटी रहती है। तो वहाँ पर क्या है, आप अपने पास ना अपनी स्किल्स को और इनहेंस कर सकते हो। तो यहाँ पर कहने का क्या मतलब है, जैसे अगर आप जॉब के अंदर हो तो क्या होता है कि यार एक ही काम करके ना आप इतने मोनो वो हो जाते हो, आप सोचते हो यार अब और कुछ काम करने का मन ही नहीं करता, क्योंकि आपकी ट्रैवलिंग इतनी ज़्यादा हो जाती है कि जॉब में अगर आप प्रैक्टिस में हो तो यार आप अपने आसपास ही ऑफिस ले लो, ठीक है। लेकिन अगर आप जॉब के अंदर हो तो डेढ़ दो घंटे का ट्रैवल करो या एक डेढ़ घंटे का ट्रैवल करो, उसके बाद आओ जाओ, तो टाइम पूरा का पूरा जॉब में ही चला जाता है। बट अपने लिए खुद के लिए टाइम नहीं होता है। लेकिन अगर मैं वहीं पे बात करूँ प्रैक्टिस के अंदर तो यहाँ पर एक चीज़ जो ब्यूटी है उसकी प्रैक्टिस की वो ये है कि आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पर क्या है, आप नई स्किल्स आप लर्न कर सकते हो। जैसे मैं आपको बताता हूँ, जब इनिशियली जैसे मैंने बताया प्रैक्टिस जब मैंने स्टार्ट करी थी तो इतना काम नहीं था मेरे पास। तो अभी भी इवन जैसे मैं पहले लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी उसका मैंने बताया था, अभी भी मैं अपनी जो स्किल्स है उसके ऊपर काम करता हूँ ना, on daily basis I try कि मैं थोड़ी थोड़ी चीज़ें इंप्रूव करूँ। तो आपको बताऊँ जो मैंने स्किल्स इंप्रूव करी है, आ, मतलब वो अदर देन जो मेरी सीए वाली जो स्किल्स जो मैंने बताया, जो जो काम कर रहे हैं फूड लाइसेंस ट्रेडमार्क के, वो तो सब ठीक है, लेकिन जो मैंने स्किल्स इंप्रूव करी वो करी एक तो मतलब जो एसईओ होता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है, कि कैसे उस तरीके से रैंक कराई जाती है चीज़ों को यूट्यूब पर, गूगल पर, वो सारी चीज़ें सीखी और प्रैक्टिकली उसको अप्लाई करा सब मतलब प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो मैंने सोशल मीडिया के ऊपर प्रेजेंस बना लिया, ठीक है। दो मेरे यूट्यूब चैनल हैं, ठीक है, एक ऑलरेडी जिसके ऊपर थर्टीन थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर्स हैं और एक ये जो आपके सामने है, ठीक है, दोनों यूट्यूब चैनल चल रहे हैं, ठीक है। अच्छा खासा मतलब सोशल मीडिया पर एक्टिव हूँ। प्लस उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो मैंने कंप्यूटर्स के बारे में बहुत सारी सारी चीज़ें सीखी, मैंने हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, इवन मैंने कोडिंग तक सीखी, ठीक है। थोड़ा बहुत मतलब एक मन कर रहा था सीखने का तो थोड़ा बहुत टाइम था तो सीख लिया, ठीक है। कोडिंग सीखी मैंने, उसके बाद मैंने हार्डवेयर के बारे में सीखा कंप्यूटर के, कि किस तरीके से हार्डवेयर वर्क करते हैं, किस तरीके से, मतलब अगर मैं बात करूँ हार्ड डिस्क किस तरीके से वर्क करती है, अगर मैं हार्ड डिस्क को एसएसडी से रिप्लेस कर देता हूँ तो किस तरीके से वर्क करती है। मतलब मैं अपने लैपटॉप के अंदर जितने भी लैपटॉप्स हैं, चाहे मेरे कहीं पर भी है, चाहे घर वालों के पास है, चाहे ऑफिस वालों के पास है, सबका खुद ही मैं उसके अंदर कर देता हूँ कुछ अगर कुछ दिक्कत हो जाती है तो। तो वो चीज़ मैंने एक, एक एक्सपीरियंस लिया वहाँ पे, वो, वो स्किल्स एनहेंस करी। देन उसके बाद अगर मैं बात करूँ, मैंने इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग के अंदर काफ़ी अपना टाइम लगाया, स्किल्स जो है इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग दोनों की एनहेंस करी, इंप्रूव करी, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ों के अंदर मेरे को लगता है कि मैंने अपना टाइम दिया और मैंने जो स्किल्स है वो अपनी इंप्रूव करी। नेक्स्ट जो है वो है Difficulty. देखो यार जॉब में क्या होता है कि आपको पता है कि आपका एक फिक्स काम है, ठीक है, आपके ऊपर इतनी टेंशन नहीं होती। आपने एक बार जॉब को, इंटरव्यू को क्रैक करा और आप उसके अंदर सेटल हो गए और आपको मंथली बेसिस पे पैसा मिल रहा है, जहां पर आपकी टेंशन नहीं है। लेकिन अगर मैं वही बात करूं प्रैक्टिस के अंदर तो भाई बहुत टेंशन है, ठीक है। टेंशन यानी कि मंथली बेसिस पर आपके पास रेकरिंग इनकम नहीं आ रही है, तो वो चीज़ एक टेंशन है, ठीक है। क्योंकि मंथली बेसिस पर अगर आपके पास इनकम नहीं आ रही है और कुछ आपके पास काम है, कुछ भी चीज़ है, आपकी ईएमआई चल रही है कोई, तो वहां पर दिक्कत आ सकती है। तो यहाँ पर क्या है कि क्लाइंट को क्रैक करना मतलब सब कुछ है। अगर आप क्लाइंट को क्रैक कर पाओगे, क्योंकि वहां पर आपको एक बार इंटरव्यू देना है जॉब के अंदर, यहाँ पे प्रैक्टिस के अंदर डेली इंटरव्यू देने हैं, ठीक है, क्लाइंट्स को। तो जितने ज्यादा क्लाइंट आप क्रैक करोगे उतने ज्यादा आपके पास रेवेन्यू बढ़ेगा। तो जैसे जैसे आप क्लाइंट क्रैक करते जाओगे वैसे वैसे रेवेन्यू बढ़ता जाएगा। लेकिन यहाँ पे कोई भी फिक्स इनकम नहीं है, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं है, Difficulty बहुत ज्यादा है, ठीक है, टेंशन रहती है। क्योंकि यार अगर मैं बात करूँ, मेरे पास क्लाइंट जो है वो अगर मैं देखूँ तो जब मेजरली ऐसे क्लाइंट होते हैं जो, मतलब बहुत सारे ऐसे क्लाइंट होते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आ, पैसे जो है, पेमेंट जो है वो ये, क्योंकि देखो क्या क्या होता है, जीएसटी, इनकम टैक्स सारी ना हर किसी को कॉस्टिंग लगती है, इसमें कोई फायदा नहीं लगता उनको, उनको ये लगता है यार कॉस्ट है उनकी, तो पैसा बहुत ज्यादा अटकता है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि यहाँ पे क्या होता है कि थोड़ा सा ना Difficulty ज्यादा है। वहां पर क्या होता है, प्रैक्टिस जॉब के अंदर आपके पास मंथली बेसिस पे पैसा आ रहा है, लेकिन यहाँ पर ऐसा मतलब चीज नहीं है, आपके पास रेकरिंग बेसिस पर यहाँ पे पैसा नहीं आएगा। यहाँ पर अगर कोई, अगर कुछ क्लाइंट्स होते हैं जो बढ़िया होते हैं, मंथली बेसिस पे आपको पे कर देते हैं, लेकिन कुछ क्लाइंट ऐसे होते हैं जो छह छह महीने, साल साल बाद पेमेंट करते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है और मतलब इट्स अप टू यू, मतलब अगर आप चाहते हो कि यार आपको ऐसे क्लाइंट नहीं चाहिए, वो आप अपने हिसाब से रख सकते हो कि यार जो आपको मंथली बेसिस पेमेंट करे या तीन महीने पेमेंट करे, बाकी आपको हटाना है अपने पोर्टफोलियो से, वो आप फेंको बाहर, आपकी मर्जी है। बट पॉइंट इज यहाँ पर फिक्स स्टेबल इनकम नहीं होती, Difficulty थोड़ी सी ज्यादा रहती है कि आपको थोड़े से चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, आपको क्लाइंट क्रैक करने पड़ते हैं। उसके बाद एक टेंशन रहती है कि पेमेंट आएगी, कब आएगी, कैसे आएगी, तो वो सारी चीज़ें रहती है इसके अंदर, जो कि जॉब के अंदर नहीं रहती है। जॉब के अंदर आपकी फिक्स एक मंथली आपके पास पेमेंट क्रेडिट हो जाती है मंथ के आखिरी में, वो तो थोड़ा सा यहाँ पे क्या होता है, रिलैक्सेशन मिल जाता है जॉब के अंदर, और प्रैक्टिस के अंदर थोड़ी सी वहीं पर Difficulty और टेंशन रहती है।
तो आपको ये कंपैरिजन समझ में आया होगा जॉब और प्रैक्टिस के बीच में। आखिरी जो मेरी तरफ से एक recommendation वो ये रहेगी कि अगर आप प्रैक्टिस में आने का सोच रहे हो अभी भी कि हाँ यार आना है, तो मैं आपको एक चीज रिकमेंड करूंगा कि ऑलवेज मतलब आप ये अपना ना जो जीएसटी इनकम टैक्स है इसके अंदर यार क्या है इस वक्त ना बहुत ज्यादा कंपटीशन हो गया है, तो एक कोई अलग फील्ड में आओ। जैसे अगर बात करूँ कैश फ्लो मैनेजमेंट के अंदर, या कुछ आपको इन्वेस्टमेंट दिलानी है, कुछ भी आप सोचते हो यार ये एरिया मैं एक डिसाइड कर सकता हूँ जहाँ पे आपको लगता है कि कोई पोर्टफोलियो मैनेज, कुछ भी आपको लगता है कि यार ये जो चीज है ये यहाँ पर आप अच्छा कर सकते हो, बढ़िया कर सकते हो जीएसटी और इनकम टैक्स ऑडिट के अलावा। क्योंकि यार क्या है ना, देखो अगर आप अभी इंडिविजुअली या तो आप किसी फर्म के साथ जा रहे हो, कोई ऑलरेडी एस्टैब्लिश फर्म है उसके साथ जुड़ रहे हो आप, तो दैट्स अ डिफरेंट थिंग। लेकिन अगर आप स्टार्ट कर रहे हो एज ए इंडिविजुअल या पार्टनरशिप में इनिशियली स्टार्ट कर रहे हो, तो यहाँ पर जो अपनी ग्रिप बनाना बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है, क्योंकि जैसे इनकम टैक्स, जीएसटी ऑलरेडी बहुत सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बैठे हुए हैं जो इसके ऊपर कॉम्पिटेटिव प्राइस के अंदर ऑलरेडी काम कर रहे हैं। तो मैं आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप कोर इसके अंदर फोकस करो। ठीक है, इनिशियल बेसिस पर आपको इसके बेसिस पर क्लाइंट बनाने पड़ेंगे, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि धीरे धीरे over the period of time अपनी जो एक्सपर्टीज है अदर देन these areas किसी और एक चीज के अंदर लेकर आओ। ठीक है, उसके अंदर लेकर आओ और उसके अंदर आप जो भी आप सोच समझते हो कि हाँ यार यहाँ पर मैं अच्छा बेटर कर सकता हूँ, उसके अंदर धीरे धीरे आप शिफ्ट हो जाओ। क्योंकि यार यहाँ पर क्या है ना, जीएसटी इनकम टैक्स के अंदर एक लेवल तक तो आप पहुंच जाओगे, लेकिन उसके बाद ना अपने आप को अपग्रेड करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, प्रोवाइडेड आपके पास वो लिंक्स नहीं है। ठीक है, अगर आपका लिंक्स हैं तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है यार, कहीं से अगर आपको लगता है कि आपके पास लिंक्स हैं वो प्रैक्टिस आप बढ़िया कर सकते हो तो वो तो दिक्कत वाली चीज ही नहीं है। लेकिन जहां पर मैं बात कर रहा हूँ जहां पर आपके पास कोई लिंक्स नहीं है तो बड़ा ही चैलेंजिंग होता है यहाँ पर अपनी जो प्रैक्टिस को स्टैब्लिश करना एज ऑफ now, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे सीएज हैं मार्केट के अंदर जो बड़े जितने मेजर क्लाइंट है, बड़े क्लाइंट्स हैं, वो अपने पास से जाने ही नहीं देते, तो वो बड़ा चैलेंज है। और यार कोई भी बड़ा क्लाइंट जो होगा वो क्या करेगा, वो प्रेफर ये करता है कि एक जो स्टैब्लिश जो सीए है, काफी पुराना जो सीए है, अच्छा खासा स्टाफ है, उसके पास जाए। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज चैलेंज रहेगा आपके पास, लेकिन स्टिल मतलब ये जनरल मैं बता रहा हूँ, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, हो सकता है आप लेकर आ जाओ। ठीक है, तो आई होप आपको इस वीडियो के अंदर मजा आया होगा, वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच.